नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रभासाक्षी न्यूज नेटवर्क। मेरा नाम अनुराग गुप्ता है और आज हम बात करने वाले हैं तेजस लड़ाकू विमान की। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बेंगलोर स्थित HAL हवाई अड्डे से तेजस लड़ाकू विमान से उड़ान भरी। इसी के साथ वे स्वदेश में निर्मित हल्के लड़ाकू विमान में उड़ान भरने वाले पहले रक्षा मंत्री बन गए। जी सूट पहने राजनाथ सिंह विमान में पायलट के पीछे वाली सीट पर बैठे थे। उनके साथ air vice marshal N Tiwari भी थे। तिवारी बेंगलोर में एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी यानी कि एडीए के नेशनल फ्लाइट टेस्ट सेंटर में परियोजना निदेशक हैं। रक्षा मंत्रालय के एक अधिकारी ने बुधवार को बताया था कि स्वदेशी तकनीक से निर्मित तेजस के विकास से जुड़े अधिकारियों का हौसला बढ़ाने के उद्देश्य से रक्षा मंत्री इस हल्के लड़ाकू विमान में उड़ान भरेंगे। हालांकि अब वो उड़ान भर भी चुके हैं। अधिकारी ने कहा था कि उनके इस कदम से भारतीय वायुसेना के उन पायलटों का मनोबल भी बढ़ेगा जो यह विमान उड़ा रहे हैं। भारतीय वायुसेना तेजस विमान की एक खेप को पहले ही शामिल कर चुका है। एलसीए का नौसैन्य संस्करण फिलहाल निर्माण चरण में है। पिछले शुक्रवार को गोवा में तेजस ने विमान वाहक पोत पर उतरने की काबिलियत दिखाई थी, यानी कि अरेस्टेड लैंडिंग की थी। इस लैंडिंग के दौरान नीचे से लगे तारों की मदद से विमान की रफ्तार कम कर दी जाती है। इसी के साथ लड़ाकू विमान के नौसैन्य संस्करण के निर्माण की राह आसान हो गई थी। शुरुआत में IAF ने 40 तेजस विमानों के लिए HAL को ऑर्डर दिया था। पिछले साल भारतीय वायुसेना ने पचास हजार करोड़ रुपए से अधिक की लागत से तिरासी और तेजस विमानों की अन्य खेप की खरीद के लिए HAL को अनुरोध प्रस्ताव जारी किया था। उड़ान भरने के बाद क्या बोले राजनाथ सिंह, इस पर एक नजर डालते हैं। राजनाथ सिंह ने कहा कि तेजस चौथे जनरेशन का एयरक्राफ्ट है। उड़ान काफी आरामदायक थी। इसके करतब मैंने देखे। इसे देखकर मैं कह सकता हूं कि हमें हमारे देश के वैज्ञानिकों पर, डीआरडीओ पर, सभी संस्थानों पर गर्व होना चाहिए। इसी के साथ राजनाथ सिंह ने कहा कि आज हम ऐसी स्थिति में पहुंच गए हैं जहां हमें दूसरे देशों से भी तेजस जैसे एयरक्राफ्ट के ऑर्डर मिल रहे हैं। यह स्वदेशी विमान है, इसलिए मेरा हमेशा से यह मन था कि इसकी उड़ान का अनुभव लूं। मैंने भी कुछ समय के लिए एयरक्राफ्ट को कंट्रोल किया, मुझे काफी गर्व महसूस हुआ। हमें हमारी देश की सेना पर, इंजीनियर्स पर, एचएएल पर, सभी पर काफी गर्व है।
कोई प्रॉब्लम नहीं। जैसे जैसे कैप्टन नर्मदेश्वर तिवारी बतलाते रहे वैसा वैसा मैं करता रहा।
आपने सुना कि आखिर राजनाथ सिंह ने क्या कुछ कहा। यह थी आज की बड़ी खबर। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिए। ट्विटर, इंस्टाग्राम में आप हमें फॉलो कर सकते हैं। इसके ठीक यूट्यूब चैनल पर बने रहिए और देश दुनिया की तमाम खबरों को देखते और सुनते रहिए। आज के लिए बस इतना ही। कल होगी आपसे दोबारा मुलाकात। तब तक देखते रहिए प्रभासाक्षी.कॉम। नमस्कार।